हेलो एवरीवन, बेटा NEET 2023 7 मई को हो चुका है आपका पेपर। आ, पेपर कैसा था, क्या रहा, उसके बारे में डिस्कस करेंगे और फटाफट से आपको एक safe score बताएंगे कि जिसके अराउंड आपको मतलब अपने प्लान्स बनाने पड़ेंगे, क्योंकि जैसे ही नीट का पेपर होता है बहुत सारे चैनल्स पे, बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पे आपको आंसर की मिल जाती है। उसमें एक दो आंसर की वेरिएशन हमेशा होती है और जब तक एनटीए की फाइनल आंसर की ना आ जाए तो कुछ ना कुछ वेरिएशन हमेशा रहेगी। तो सारी आंसर की से आप अपनी आंसर्स मिला लीजिए। मैं यहाँ पर एक एक बात जो सबसे पहले बोलना चाहूँगा कि यार अगर आपका स्कोर कुछ कम आ रहा है, आपने बहुत मेहनत की और आपको लग रहा है कि इस साल शायद नहीं हो पा रहा है, तो प्लीज़ अपना दिल छोटा मत करें, ठीक है। लाइफ में बेटा जो भी एग्ज़ाम आप देते हो उसमें दोनों पॉसिबिलिटी होती है अच्छा और ख़राब होने की, तो प्लीज़ इसको ऐसे मत लो कि आपने मेहनत नहीं करी और बहुत ज़्यादा अपने आप को मतलब डिप्रेस मत करो, ठीक है। और हाँ, ये हम मानते हैं कि आपने मतलब काफ़ी मेहनत करी थी, आपने काफ़ी एफर्ट भी किए थे, ठीक है। आपके पेरेंट्स की आपके साथ एक्सपेक्टेशन रहती है और ये बात हम समझ सकते हैं, ऐसा नहीं कि हमसे ज़्यादा कौन समझेगा, क्योंकि हम भी बेटा उसी जर्नी को जीते हैं जो आप जीते हो। तो प्लीज़ थोड़ा सा अपने आप को आप कंट्रोल करें, अपने इमोशंस को और चीज़ों को समझें कि आगे क्या करना है, ठीक है। उसके लिए भी हम आपको गाइड करेंगे। अभी सिर्फ ये चाह रहे हैं कि आप में से जो बच्चे आ, अपना स्कोर उनके पास आ गया है, आगे की एक बार डायरेक्शंस उनको देना स्टार्ट कर देते हैं और जितना जल्दी देंगे उतना उनके लिए अच्छा होता है, क्योंकि एक एक माहौल बन जाता है जिसमें ज़्यादा चीज़ें समझ नहीं आती कि आगे क्या करना है। तो सबसे पहला पॉइंट था नीट का एग्जाम हो चुका है। दूसरा पॉइंट ये है कि आप लोगों को लगभग अपना एक्सपेक्टेड स्कोर पता हो गया है। अगर आपने सही से कैलकुलेट किया है तो जो फाइनल स्कोर आपका आएगा उसमें पाँच सात दस नंबर से ज़्यादा की वेरिएशन नहीं होती है। अगर आपने सही से आंसर किया, कई बार वेरिएशन ही नहीं होती है, ठीक है, वो होता है। अब यहां से मैं आपको क्या बताने वाला हूं कि क्या safe score रहेगा, मतलब आने वाले टाइम में क्या मतलब जो नीट में जो क्या cut off रहेगी या क्या safe score रहेगा, क्योंकि हम स्कोर पे ही डिस्कस कर सकते हैं, रैंक पे डिस्कस नहीं कर सकते। रीजन क्या है, क्योंकि रैंक क्या आएगी वो बाद की बात है, पर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि NEET 2023 के बाद जो एडमिशंस होंगे उनका क्या safe score या cut off रहने वाली है, हम क्या सोच रहे हैं, और लास्ट ईयर भी जो हमने सोचा था उसी के अराउंड थी, है ना, उसमें जो वेरिएशन आपको बता देंगे। तो सबसे पहले बेटा आ, हमारे पास क्या-क्या फैक्टर्स हैं जो नीट के स्कोर को डिसाइड करते हैं। सबसे पहला फैक्टर होता है हमारे पास जो कैंडिडेट की संख्या, नंबर ऑफ कैंडिडेट्स पे आ, जो cut off है उसका फर्क पड़ता है। दूसरा लेवल ऑफ पेपर का और नंबर ऑफ शीट्स का। इसके अलावा एक दो फैक्टर्स और होते हैं बट वो बहुत माइनर होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल इस बार नीट में थोड़ा कम समय था, पर क्योंकि कैंडिडेट काफी बैठते हैं तो उससे ज्यादा इस चीज पे डिफरेंस नहीं पड़ता। तो हमारे पास क्या है, number of candidate, level of paper और नंबर ऑफ सीट्स हैं जो cut off पे हर साल फर्क डालेंगी, ठीक है। तो जरा इस पे एक छोटा सा डिस्कशन ले लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं नंबर ऑफ कैंडिडेट्स की।
पिछले साल नीट में लगभग 18 लाख से थोड़ा ज्यादा बच्चे बैठे थे, लगभग 19 लाख के आसपास, 18 लाख, और इस साल लगभग 21 लाख बच्चों ने एग्जाम मतलब अपीयर करने के लिए फॉर्म भरा था। तो नंबर ऑफ कैंडिडेट्स लगभग हमारे पास हम मान के चल रहे हैं 2 लाख बच्चे ज्यादा बैठे हैं इस बार आपके एग्जाम में। तो नंबर ऑफ कैंडिडेट बढ़े हैं जो कहीं ना कहीं cut off को ऊपर की तरफ भेजता है, और ये इसका रीजन भी है क्योंकि number of drop year students काफी बढ़ गए हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट फैक्टर है कि लेवल ऑफ पेपर क्या है। तो जैसा हमारा पूरी टीम से बात हुआ, ठीक है, विटी सर ने, सर्वेश सर ने, एमडी सर ने, आदित्य आनंद सर ने और हमारे आशीष सर ने और, और भी जो आ, हमारे आ, सुभाष सर ने जो, जो लेवल बताया कंपेयर करके, मैं थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ। फिजिक्स का पेपर लगभग लास्ट ईयर जैसा ही था, लास्ट ईयर जैसा ही था, ठीक है। और उसके अलावा उसमें कुछ कह रहे थे कि 3 4 5 क्वेश्चन कुछ कैलकुलेटिव थे, मतलब उसमें कैलकुलेशन थी, एक आंसर की आपके एक क्वेश्चन में बोनस मिल सकता है। तो फिजिक्स का पेपर लास्ट ईयर जैसे ही था। केमिस्ट्री में हमारे पास जो पेपर था ऑर्गेनिक, फिजिकल, है ना, ऑर्गेनिक, फिजिकल और इनऑर्गेनिक का, इसमें इनऑर्गेनिक थोड़ी सी डीप एनसीईआरटी से पूछी हुई थी, इस वजह से केमिस्ट्री स्लाइट टफ जा सकती है, हम बोल सकते हैं स्लाइट टफ थी, बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है। और बायो जो है लास्ट ईयर से थोड़ी कम लेंदी थी, इतने ज्यादा स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन नहीं थे, बहुत ज्यादा नहीं थे। हाँ, स्टेटमेंट दो दे रखी थी, ऐसे वाले नहीं थे जैसे पिछली बार पांच पांच छह छह स्टेटमेंट्स थी, वैसे नहीं थे। तो मैं ये बोल सकता हूं कि बायो पिछली बार से स्लाइट इजी बोल सकते हैं, क्योंकि पिछले बार वाला पूरा पैटर्न कॉपी कर दिया उन्होंने, कुछ असर्शन रीजन कुछ इस तरीके से। तो अगर हम देखें level of paper nearly same है बेटा, मैं बोल सकता हूं, कुछ लोग कह रहे हैं मुश्किल आया, नियरली सेम है लास्ट ईयर जैसा, है ना, बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं हुआ है, थोड़ा सा डिफरेंस फिजिक्स को लेकर हुआ है, हल्की सी कैलकुलेटिव कुछ क्वेश्चन थे। फिजिक्स जो सॉरी केमिस्ट्री में इनऑर्गेनिक थोड़ा डीप एनसीईआरटी पूछी है, बायो लेस लेंदी था पिछले साल के कंपैरिजन में, पर मैं बोल सकता हूं बायो का पेपर भी पिछले साल जैसा था, जिसे हम कह रहे हैं एक बैलेंस पेपर आया था, कुछ टॉपिक से बहुत ज्यादा पूछा, इकोलॉजी से, इन सबसे। तो हमें ये लग रहा है, और, और पर बायो हम जिस लेवल की पढ़ाते हैं उस लेवल पे ये पूरा कवर कर रहा था। अगर आप, आप हमारे नोट्स देखो, हमारा पढ़ाया हुआ कंटेंट देखो परिवर्तन में, और जो हमने उसमें पढ़ाया सभी लोगों ने मैराथन में पढ़ाया, और आपको सुबह जो ब्रह्मास्त्र कराया सारा मैं आपको एग्जैक्टली दिखा दूंगा कि हम लोगों ने जो पढ़ाया वहीं से आया। तो हम लोगों ने नहीं बेटा, जो एनसीईआरटी हम कवर करते हैं उस लेवल की शायद ही कोई करता है, इसलिए पेपर पूरा का पूरा वैसा आ जाता है, ठीक है। तो हमने यहां पर पहला बात बोला है कि नंबर ऑफ कैंडिडेट्स बढ़े, लेवल ऑफ पेपर लगभग एक जैसा है, ठीक है, लगभग एक जैसा है। एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है नंबर ऑफ सीट्स का। 2022 के बाद से लगभग 10,000 सीट्स इंक्रीज हुई हैं, लगभग 10,000 सीट प्राइवेट और गवर्नमेंट मिलाकर हमारे पास इंक्रीज हुई है। एनएमसी ने लगभग 157 कॉलेजेस खोलने की बात करी थी 2021 के आसपास पास किए थे, उनमें से 72 के आसपास लगभग हमारे पास खुल चुके हैं और 85 2024 तक ओपन होंगे। तो काफी कॉलेजेस नए खुले हैं, हर साल खुलते हैं, इस साल भी लगभग 5-6 नए कॉलेज असम में, आंध्र प्रदेश में यहां पर आए हैं। तो हम ये समझ रहे हैं कि पांच साल में, पिछले पांच साल में लगभग चौबीस हजार सीटें बढ़ी हैं। तो इसका मतलब सीटें लगभग हर साल बढ़ रही हैं। ये cut off को थोड़ा नीचे खींचता है। तो हम यहां पर यह कह सकते हैं कि एक फैक्टर जो था, जो, जो ये वाला फैक्टर था लेवल ऑफ पेपर, ये लगभग सेम है, cut off को लगभग सेम ले जाएगा। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बड़े हैं जो cut off को ऊपर खींचेगा, और ये वाला जो फैक्टर है नंबर ऑफ सीट्स का, ये cut off को हल्का नीचे खींचेगा। इस वजह से हमारा ये मानना है, मैं आपको जरा cut off दिखा देता हूं क्या थी, ओवरऑल cut off पे क्या फर्क आएगा, मैं आपको दिखा देता हूं। जनरल कैटेगरी में फर्स्ट राउंड की, सेकंड राउंड की, मॉपअप की और स्ट्रे राउंड की, ये cut off है 596, लगभग 600 मान लो ऐसे। बाकी कैटेगरी वाइज मैंने कुछ दे रखी है आपको। तो पॉइंट ये है, पॉइंट ये है कि लगभग 600 के आसपास की cut off हमारे पास पिछले साल रही है। 608 फर्स्ट राउंड की और मॉपअप किया, स्ट्रे की, और आप देख सकते हो सेकंड राउंड की, तो ये cut off हमारे पास लास्ट ईयर रही है। तो एक फैक्टर है नंबर ऑफ सीट्स बढ़ी है, दूसरा फैक्टर है कैंडिडेट भी बढ़े हैं, तीसरा फैक्टर है लेवल ऑफ पेपर लगभग सेम है। कुछ लोग डिफिकल्ट बता रहे हैं केमिस्ट्री को, पर मैं स्टिल बिलीव कर रहा हूं कि इनऑर्गेनिक हल्की सी डिफिकल्ट थी। तो यहां पर अगर मैं आपको एक फाइनल स्टेटमेंट बताऊं तो कंक्लूजन ये है कि cut off इस बार 600 प्लस माइनस 10, क्योंकि लास्ट ईयर के जैसा लेवल है, सीट्स बड़ी हैं, कैंडिडेट भी बड़े हैं, एक बैलेंस बन रहा होगा। आप मान के चलिए 600 नंबर प्लस माइनस 10 में आपको कॉलेज मिलता हुआ मिल रहा होगा। मतलब जिसके 605, 607, 608 है उनको चांसेस रहेंगे कॉलेज मिलने के। और हम प्लस माइनस बोल रहे हैं क्यों? क्योंकि हो सकता है 5 नंबर नीचे 595 पे भी। तो यहाँ पर कुछ क्लियर कट आपको आइडिया दे रहे हैं जनरल कैटेगरी और बाकियों के लिए भी आपको यहाँ पर मैंने दिया है। आप इसमें प्लस माइनस देख सकते हैं कि जैसे मान लो यहाँ 598 है, ओबीसी है 601 है ना, एससी 475, इसी के आसपास आप प्लस माइनस टेन मार्क्स पे जा सकते हैं। ठीक है, तो क्लियरली हम आपको cut off का आइडिया दे रहे हैं या safe score दे रहे हैं। आप रैंक नहीं बता सकते, रीजन क्या है, रैंक आपकी आएगी बाद में, पर cut off के लिए मैं आइडिया दे देता हूं। लगभग आपकी जो safe score है वो 600 प्लस माइनस 10, ठीक है। उसके लिए कौन-कौन से फैक्टर्स काम करते हैं वो बता दिया, ठीक है। और अब आपका जो स्कोर है आप एनालाइज कर लो, आपने आपके पास की आ रही है, एनटीए की ऑफिशियल आ जाएगी, उसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं, एक आध क्वेश्चन का उसमें डाउट हो सकता है आपके पास, ताकि क्लियर कट आपको पाथ मिलने लगे कि क्या सोचना है। पर मैं एक कंक्लूजन आपको दे देता हूं बेटा, कोई भी स्कोर, मान लो किसी बच्चे का बहुत कम स्कोर आ रहा है, उसने पूरे साल मेहनत करी या आपका एक्सपेक्टेड नहीं आया, प्लीज़ अपना दिल छोटा मत करो, आज पूरा रिलैक्स करो, एक आध दिन अपने दिमाग को ठंडा रखो कूल रहो, पेरेंट्स को बताओ जो आपके मार्क्स हैं, उनसे छुपाओ मत, उन्होंने भी आपके साथ पूरी मेहनत करी है। पेरेंट्स हमेशा सपोर्टिव होते हैं, हम भी आपको सपोर्ट करेंगे क्योंकि हमने भी आपके साथ उतनी ही मेहनत करी है। तो मैं हमेशा इस बात को बोलता हूँ, प्लीज़ अपना दिल छोटा मत करिए, हम आपके साथ हैं और हमेशा साथ रहेंगे। cut off का आइडिया इसलिए दिया जाता है ताकि आपको डायरेक्शंस मिले, आपको आगे क्या करना है पता रहना चाहिए, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे बच्चे second year third year drop है, उनमें से कुछ का स्कोर मान लो 550 आ रहा है, उनको लग रहा है क्या करना है, तो अपनी डायरेक्शंस को फिक्स करने के लिए हम देते हैं ये। पर हमारे लिए हर एक बच्चा जो अच्छा स्कोर कर रहा है, 690 ला रहा है, 620 ला रहा है और मान लो 580 ला रहा है, 500 ला रहा है, 400 ला रहा है, उन सभी बच्चों को हमने एक जैसा ही पढ़ाने की कोशिश की थी। कहीं ना कहीं क्या होता है, कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ फैक्टर्स होते हैं, वो चीज़ें उस तरह से नहीं बन पाती। पर हम अभी भी आप पर पूरा बिलीव करते हैं, हम अभी भी मानते हैं कि आप में वो चीज़ है, क्योंकि ये वो एग्ज़ाम है, आप समझो ध्यान से, ये वो एग्ज़ाम है जो पूरे वर्ल्ड में बहुत मुश्किल से क्वालिफाई होता है, कुछ उन एग्ज़ाम में से एक है। तो ऐसे एग्ज़ाम्स को मतलब आप समझिए, इस एग्ज़ाम को आप अटेम्प्ट कर रहे हैं, इस एग्ज़ाम को देने की कोशिश कर रहे हैं, यही एक बहुत बड़ी बात होती है। तो अपना दिल बिल्कुल छोटा नहीं करना है, अपने आप को संभाल के रखना है। अगर आपका स्कोर कम आ रहा है, हम आपके साथ हैं, बिल्कुल बिल्कुल मत घबराओ अपना, ठीक है। और प्लीज़ थोड़ा सा अपनी लाइफ को ऐसे भी देखो कि कई बार हो जाता है चीज़ें हमारी तरफ टर्न नहीं होती, पर हमें खुद को संभालना है, खुद को डायरेक्शन देना है, अपने पेरेंट्स से बात करते रहना है, उनको भी मतलब बताना है कि अगर किसी कारण से कुछ लग रहा है आपको, ठीक है, और आपके टीचर्स आपके साथ हैं और ये प्लेटफॉर्म हमेशा आपको सपोर्ट करेगा, हर तरीके से करेगा। तो प्लीज़ स्कोर को ज़्यादा लेकर बहुत परेशान मत हो। एक टाइम होता है जिसमें हम प्रिपरेशन करते हैं, उतना ज़्यादा एफर्ट डालते हैं, होता ही, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, जहाँ पर हम कुछ काफ़ी सारी बातें करने वाले हैं, ठीक है। और ठीक है बेटा, प्लीज़ ध्यान रखिए अपना, और उन लोगों को बहुत बहुत मुबारकबाद जिनका काफ़ी अच्छा स्कोर आ रहा है, ठीक है। और बच्चे मैसेज भेज ही रहे हैं वैसे कि सर इतना आ रहा है, इतना आ रहा है, पर स्टिल उन बच्चों के लिए भी हम उतने ही कंसर्न है जिनका स्कोर किसी कारण से कम आ रहा है, ठीक है बेटा, बाय।